Hello Dear Teachers, आप pfms पर एक्सपेंडिचर शीट कैसे बनाएंगे और किस तरह से vendor को payment करेंगे अपने विद्यालय में आई हुई कम्पोजिट ग्रांट से रिलेटेड, इस वीडियो में यही जानकारी देने वाले हैं। बने रहिए हमारे साथ। पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलती रहती हैं। और हाँ, अगर जानकारी अच्छी लगे, समझ में आए तो लास्ट में जाते जाते लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। गूगल में टाइप करेंगे pfms, जैसा कि आप सभी लोग जान ही चुके होंगे, और pfms की इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ लॉगिन पर क्लिक करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, यहाँ लॉगिन आईडी में जो डिटेल लॉगिन होगी, यहाँ पर जो आप आईडी लॉगिन करेंगे वो एजेंसी डेटा ऑपरेटर की लॉगिन होगी, यानी एजेंसी डेटा ऑपरेटर जो कि एक्सपेंडिचर शीट तैयार करेगा और वेंडर ऐड करेगा, जैसे कि आप सभी को लोग पता होगा। तो यहाँ आपने जो आईडी बनाई होगी एजेंसी डेटा ऑपरेटर और एजेंसी डेटा अप्रूवर, तो आप यहाँ पर एजेंसी डेटा ऑपरेटर की आईडी लॉगिन कर लीजिए। इस तरह से यहाँ पर एजेंसी डेटा ऑपरेटर की आईडी ओपन हो जाएगी। लेफ्ट साइड में देखेंगे यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। यहाँ आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ मिलेगा एक्सपेंडिचर्स, इस पर क्लिक करेंगे। एक्सपेंडिचर पर क्लिक करने के बाद ऐड न्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने एक क्रिएट एक्सपेंडिचर डिटेल का फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ स्कीम आपकी ऑलरेडी सिलेक्ट होकर आ रही होगी, यूपी 113 समग्र शिक्षा। ओके, प्रोजेक्ट आपको सिलेक्ट नहीं करना है, कोई कंपलसरी नहीं है। एजेंसी अकाउंट चॉइस यहाँ पर सेल्फ रहेगा। बैंक अकाउंट आपके विद्यालय का जो बैंक अकाउंट होगा वो यहाँ पर दिखा रहा होगा। एक्सपेंडिचर डन फॉर, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है कि एक्सपेंडिचर किसके लिए आप तैयार करना चाहते हैं। तो आपने जो वेंडर सेलेक्ट किए होंगे उन्हीं के लिए तैयार करना चाहते हैं, तो आप यहाँ वेंडर्स वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। अब वेंडर नेम, वेंडर नेम में आपको बॉक्स में कुछ नहीं भरना है, आपको यहाँ पर जाना है सिलेक्ट वेंडर, इस ब्लू कलर पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर जाएंगे यहाँ पर आपकी लिस्ट ओपन हो जाएगी जो आपने वेंडर्स ऐड किए होंगे। अभी तक आपने वेंडर अगर ऐड नहीं किए हैं तो जल्दी से कर लीजिएगा, क्योंकि जब आप वेंडर ऐड करेंगे तभी ये सिलेक्ट होगा, उसी वेंडर के लिए ये एक्सपेंडिचर तैयार होगा। वेंडर कैसे ऐड करेंगे इस पर ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, उसका लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए दे रहे हैं, वहां से देख लीजिएगा। यहाँ पर जो आपके वेंडर शो करेगा उनमें से जिसे पेमेंट करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट कर लीजिए। वेंडर सेलेक्ट करने के बाद अब letter oblique office order number यहाँ पर भरना होगा आपको, जिससे आपके विभाग के ऑफिस से कोई ऑर्डर आया हो कि ये आपकी कम्पोजिट ग्रांट अभी खर्च करनी है, तो उसी लेटर का यहाँ पर ऑर्डर नंबर आप भर देंगे। अगर लेटर जारी नहीं होता है, अगर एस एम सी ये कैपिटल लेटर्स में रहेंगे, फिर स्लैश लगाएंगे, उसके बाद डेट डाल देंगे, फिर स्लैश लगाएंगे, उसके बाद आप पहली बार जो पहला नंबर खर्च कर रहे हैं तो जीरो वन डाल दीजिए, दूसरा बिल बना रहे हैं तो जीरो टू डाल दीजिए। ऐसे अपना ऑर्डर नंबर एक तैयार कर लेंगे और रजिस्टर में भी नोट कर लेंगे। अगर आप उसके प्रति यहाँ पर ऑर्डर नंबर की अगर विभाग की है तो यहाँ पर चूज पर क्लिक करके अपलोड भी कर सकते हैं, नहीं तो ये कोई भी ज़रूरी नहीं है। नीचे बढ़ते हैं, यहाँ पर सेक्शंस डेट है, यहाँ पर आपको डेट सेलेक्ट कर लेनी है।
जैसे यहाँ पर हम आज की डेट सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद एक्चुअल ट्रांजैक्शन डेट जो है ऑटोमेटिकली फिल होकर आएगी जिस डेट में आप एक्सपेंडिचर बना रहे होंगे। यहाँ पर आपकी टोटल अवेलेबल अमाउंट आ रहा होगा, आपके विद्यालय की कम्पोजिट ग्रांट रुपयों में यहाँ पर आ रही होगी। टोटल अमाउंट आपको कितना अमाउंट यहाँ पर देना है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर दस हज़ार रुपये का एक्सपेंडिचर बना रहे हैं तो यहाँ दस हज़ार भर लिया। नरेशन में आप अपने पेमेंट से रिलेटेड कोई सेंटेंस भर दीजिएगा, जैसे आप ये पेमेंट किस मद में आप व्यय करना चाहते हैं उसकी डिटेल यहाँ भर सकते हैं। वाउचर नंबर ये ब्लैंक रहेगा, इसका कुछ नहीं करना है। अब थोड़ा नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आएगा स्कीम कंपोनेंट डिटेल। यहाँ स्कीम कंपोनेंट सिलेक्ट करेंगे। यहाँ बॉक्स में कुछ नहीं भरना है, आपको ब्लू कलर वाला सिलेक्ट स्कीम कंपोनेंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन ओपन होगा। इन ऑप्शंस में से जिस कैटेगरी में आप खर्च करना चाहते हैं वो स्कीम यहाँ पर चुन लेंगे। चुनने के बाद सिलेक्ट करने के बाद इसे हटा देंगे और यहाँ पर आपको एक्सपेंस टाइप में रेवेन्यू सिलेक्ट करना है। यहाँ पर परसेंटेज आपको हंड्रेड भर देनी है। हंड्रेड जैसे ही भरेंगे क्योंकि यहाँ पर जो टोटल अमाउंट का वाउचर बना रहे हैं, जैसे हमने भरा दस हज़ार, तो पूरे यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ एड पर क्लिक कर देंगे और ये इस तरह से एड हो जाएगा। आप इसे चाहें तो रिमूव भी कर सकते हैं। उसके बाद फाइनली ये चीज़ बनने के बाद अब आपको सेव पर क्लिक कर देना है। इस तरह से ये वाउचर नंबर आपको मिल जाएगा। इस तरह से ये वाउचर तैयार हो जाएगा। अगले वीडियो में आपको बताएंगे आप इस एक्सपेंडिचर के वाउचर को किस तरह से ई पेमेंट से जोड़ेंगे। ई पेमेंट से जब जोड़ेंगे तभी आप इस वाउचर से पेमेंट करवा पाएंगे अपनी बैंक के द्वारा। उसके बाद अप्रूवल आईडी से ये कैसे अप्रूव होगा वो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तब तक के लिए वेट करिएगा।